तो दोस्तो अब javascript में हम बात करते हैं data type की data type क्या होता है तो data type का मतलब यह होता है किसी भी language में अगर आप बात करोगे तो data type का मतलब यह होता है कि उस particular variable के अंदर किस तरह का data रखा गया वो बात data type से पता चलती है जिसे अगर मैंने कोई number data रखा है तो data type के हो जाएगा number अगर मैं कोई boolean रखूँगा boolean का मतलब यहां true और false रखूँगा किसी variable के अंदर तो वो boolean data type हो जाएगा और अगर मैं किसी का name रखूँगा तो वो strict data type हो जाएगा तो जो भी data का type है किसी variable में store होने वाले data का जो type है वो उसका data type होता है अब अगर data type की category की बात की जाए तो data type की category में जावा script को दो तरह से define किया गया एक तो गोला गया primitive data type जिनको हम value type data भी बोलते हैं और दूसरा होता है non primitive data type जिसके अंदर object और array आते हैं हर language में कुछ न कुछ predefined data type होते हैं जिसको हम लोग primitive data type बोलते हैं लेकिन अब एक question है एक यहां पर confusion यह होता है कि जावा script जो है हमारी language उसमें हम जब variable बनाते तब तो data type define ही नहीं करना होता यह तो automatic define हो जाता है weekly type programming language है मतलब इसमें data type बताने की जरुद नहीं होती तो language का जो behavior है वो javascript पे depend करेगा वो मतलब data type पे depend करेगा जिसे 1 प्लस 1 आप करोगे तो 2 हो जाएगा लेकिन अगर वो number हो अगर string में 1 है तो 1 प्लस 1 11 हो जाएगा तो यह जो nature है operation करने के बाद वो data की type से declare होता है और इसी लिए यह सारे data type यहाँ पर बनाए गए अभी मैंने क्या किया है कि यह जो basic folder है मेरा इस basic folder के अंदर मैंने एक data types का folder बनाया और उसके अंदर मैंने यह file बना ली और यह जो है यह अलग से एक image मैंने जो है वो यहाँ पर रख रखी है तो primitive data type और non primitive data type और non primitive data type जिसको हम लोग user defined data type भी बोलते हैं और इसके अंदर object और array आता है और primitive data type के अंदर boolean number string null defined symbol और भी options है मतलब बटा भी हमको इतने ही देखना है यहाँ पर तो अब अपन चलते हैं इनको देखने के लिए कि primitive data type क्या है और non primitive data type क्या है तो देखें primitive data type में पहला data type आता है हमारा वो होता है boolean तो boolean का क्या मतलब है तो boolean जो होता है boolean data type it's represent a logical entity and can have values true or false मतलब जो boolean data type होगा उसकी value या तो true होगी या value जो है वो यहाँ पर false होगी दूसरा आता हमारा number data type तो जो number data type मतलब नो number यहाँ पर integer भी number है और floating point भी number है जिसे अगर मैंने लिखा कि 3.14 तो वो भी number है और अगर मैंने लिखा कि 4000 तो वो भी यहाँ पर number है मतलब decimal और integer दोनों को यहाँ पर number से ही represent किया जाता है जावा script के अंदर और उसके बाद में आता है हमारा string data type तो string मतलब कोई name होता है तो represent sequence of characters जिसे कोई name होता है यह double code में भी होता है और single code में भी होता है वो हम देखेंगे कि double code और single code को हम लोग किस तरीके से use करते हैं फिर यहाँ पर आता है null null मतलब represent null no value at all मतलब null का मतलब अभी variable जो है उसमें represent null मतलब अभी कोई value उसके अंदर नहीं है उसको बोला गया है यहाँ पर null और undefined यानि represents undefined value तो मतलब null और undefined इसको हम लोग example से समझेंगे यह ऐसे समझ में नहीं आएंगे इसको जब हम दो example से समझेंगे तब हमको clear होगा कि null क्या है और undefined क्या है और undefined किसको use करते हैं और null को कैसे use करते हैं हमने देखा था कि जब हम कोई variable बनाते हैं और उस variable को अगर हम कोई value in slice नहीं करते हैं तो java script अपने से उसमें undefined डाल देती है तो यह undefined हो गया और null हो गया null का मतलब और undefined का मतलब वो हम देखेंगे कि क्या है अब आता है हमारा non primitive data type तो non primitive data type की बात करेंगे तो उसमें object और array और दोनों ही बहुत important होते हैं अगर मैं array की बात करूँ या मैं object की बात करूँ पहले हम लोग object की बात कर लेते तो object का मतलब क्या होता है कि वो किसी न किसी entity को represent करता है जैसे मान लो आप कोई software बना रहे है और आपने car को represent किया तो car क्या है car एक object है उसके अंदर function भी ह बनाओगे set color function बनाओगे properties को initialize करोगे तो वो एक object है क्योंकि वो एक object को represent कर रहा है तो उसको जावा स्क्रिप्ट ने object data type बोला और होता है एक होता है मारे array अरे मतलब represent group of similar values लेकिन जावा स्क्रिप्ट के array में आप जो है वो different different value को भी यहाँ पे store कर सकते हो जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर मतलब जैसे कि ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर similar value हुई हो आप array के अंदर जो non similar value है वो भी रख सकते हैं यहाँ पे तो जैसे वुलियन data type की हम बात कर रहे थे यह हमारा वुलियन data type है तो वुलियन data type का example क्या हो सकता है जैसे example में मैंने x is equal to true तो यह क् number data type का example तो जैसे salary, salary number यह number data type हो गया और यह pi is equal to 3.14 यह भी जो है वो एक number data type हो गया अब इस string data type की बात करेंगे तो string जैसे मैंने बताया कि combination of word होता है तो यह इस तरह से हम लोग string को start करते हैं और इस तरीके से string को start करते हैं example के लिए जैसे यहाँ पर यह example है इसको सही कर देता हूं मैं example और जैसे यहाँ पर city यह हो गई और यहाँ पर city यह हो गई तो यह example है ठीक है अब undefined or null, null और undefined are both data types in JavaScript, undefined क्या होता है it means variable has been declared but no value has been assigned यह आपने variable declare किया लेकिन उसको कोई value नहीं दी है उसको हम लोग वोल automatically undefined initialize कर देती है अगर आपने कोई variable बनाया है और उसको आपने कोई value नहीं दी है तो javascript automatically उसमें undefined डाल देगी और इसका एक example से हम समझेंगे क्योंकि इन दोनों में बहुत सारा confusion होता है जिसे अब यहाँ पर null है, null क्या है, null को एक assignment value माना गया है, it is a value date assigned by programmer to indicate date the variable currently has no value but will be initialized later, मतलब उसको एक assignment value माना गया है और undefined को undefined वाली value यहाँ पर माना गया है, तो जैसे यहाँ पर आपने बोला कि age, age null है और लेकिन अभी age को declare नहीं किया, तो age is declare and initialize with null, तो अभी null है, जब age declare करेंगे तो महाँ पर age जो है वो actual value हो जाएगी, तो इस तरीके से यह इतने data type होते हैं, अब इन data type का हम लोग practical देखेंगे, मतलब इन data type के base पे हम लोग कुछ program बनाएंगे और उन data type को फिर हम लोग detail में देखेंगे, program बनाखे, कि किस तरीके से यह data type का जो behavior है, वो हमको दिखाई देता है जावा स्ट्रप्ट के अंदर, तो अब हम देखते हैं, एक interview question है यह, कि null और undefined, null और undefined में क्या difference होता है, basically यह एक interview में पूछा जाने वाला question है, तो null और undefined की बात हम करें, देखें, null का क्या मतलब होता है, तो जैसे मैंने बताया था पहले भी कि अगर हम कोई variable बनाते हैं, और उस variable में अगर हम कोई value initialize नहीं करते हैं, तो javascript automatically उसमें जो है, वो undefined डाल देती है, तो यहाँ तो यह बात clear हो रही कि it is not an assignment value, it means variable has been declared, but it not had assigned a value, यह बात हो गई कि by default वो undefined होता है, ठीक है, लेकिन null क्या करता है, null assignment operator है, मतलब अगर आपने किसी चीज को null assign करते हैं, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि वो अभी उसमें value नहीं है, लेकिन बाद में वो उसमें कोई value जो है, वो initialize की जाएगी, तो यह null assignment value है, और यह जो है वो unassigned value, not an assignment value, अगर आप type of operator का use करके value निकालेंगे, तो यहाँ पर जो type आएगी, वो इसकी type object आएगा, ठीक है, और undefined का अपने आप में वो undefined type बताएगा, अगर आप यहाँ पर type of undefined करेंगे, तो undefined ही आएगा, मतलब वो एक तरह का data type है, यहाँ पर, इस तरीके से JavaScript बोलना चाहरी, और यह जो है, उसको यहाँ पर object को as a object represent किया गया है, null को इन्होंने, अब null indicates the absence of value for the variable, यानि कि value आएगी, लेकिन अभी value नहीं है, और undefined indicates the absence of the variable itself, मतलब वो variable नहीं है, यह यहाँ पर बताया गया है द perform करते हो, तो यहाँ पर null is converted to 0 while performing the primitive operations, और undefined is converted to NN by performing the primitive operations, तो अभी जब हमें code करेंगे, तो हम यहाँ पर इन दोनों को देखेंगे, तो आप देखोगे, यहाँ पर not a value, NN, NN करके आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर जो आएगा, वो जो value आएगी, वो यहाँ पर आएग तो अब हम एक code बनाते हैं, जो कि data types से related ही होगा, तो यह मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर data type के अंदर मैं एक folder और बनाता हूँ, यहाँ मैं एक file बना लेता हूँ यहाँ पर, और file इसमें एक file मैं बनाता हूँ, तो यहाँ पर मैं एक और file बना लेता हूँ, और इसका नाम म मैं देता हूँ, print और हमको इसमें क्या करना है कि double code को print करना है, तो मैंने नाम दे दिया print, और print, print के बाद मैं यहाम पर double codes, ये, एक file बना दी मैंने dot js करके ठीक है, अब इस file को मुझे क्या करना है ये file मैं include करा लता हूँ, या तो यहा पर एक index index.html भी बना लेता हूं मैं इसी folder के अंदर में index.html बना लेता हूं तो यह मैं index.html फाइल बना ली मैंने यहां हैसा करते हैं कि एक sub folder बना लेते हैं तो जैसे मैं यहां पर यह वाला folder है मेरा मैं क्या करता हूं एक minute यहां पर example one करके एक folder बना लेते हैं ठीक है तो यह एक्जाम्पल वन यह मैंने एक folder बना लिया example वन और यह जो एक्जाम्पल हमाँ फोलड़ है इसके अंदर में यह वाली file और यह वाली file दोनों file को cut करके और इस example folder के अंदर जो है वो होता है वो ले लिया मैंने और यहां पर जो है मैंने को फाइल को क्या करना है इंक्लूड कराना है तो यहां पर मैंने script take लिया और script take का जो src attribute होता है वो मैंने लिया और यहां पर यह print double code.js को मैंने ले लिया यह फाइल आ गई है अभी मैं इस फाइल को run कर दूंगा open with live server तो जैसे ही मैं open with live server करूंगा यह open in browser और यहाँ पर यह जो file है मेरी वो open हो जाएगी अभी क्या है कुछ output आएगा नहीं और output इसली नहीं आएगा क्योंकि data type के अंदर example बन में गया है ठीक है क्योंकि मैंने अभी कुछ print नहीं गया तो जैसे मेरे को यहाँ पर पहले मैं heading देता हूं कि print double quotes है ना print और यह चुकी एक question है कि अगर आपको javascript के अंदर double quotes print करने हैं है ना तो आप किस तरीके से print कर सकते हैं तो devil quotes को print करने के लिए हम क्या करते हैं देखे यह javascript file है अभी यह heading change हो गई यहाँ अब अपने को code लिखना है तो code के लिए मैं बापस से इस file पर आ जाता हूं और मैं लेता हूं let msg करके मुझे एक string लेनी वो string कोई भी हो सकती तो मैंने यहाँ पर एक string ली और अभी अब string double code में नहीं आया है तो अगर मेरे को double code में string को करना है तो इसके दो तरीके पहला तरीका तो यह है कि यहाँ पर आप single code में इसको दोनों तरफ single code लगा दीजे तो यह double code में string प्रिंट हो जाए यह देखे यह यहाँ पर आप देखोगे तो यह double code में आपको दिख रहे हैं स्ट्रिंग दूसरा तरीका एक तरीका और होता है उसमें यह बोला जाता है कि आप यहां पर लगाईए तो double code जो की C language का तरीका है है ना और backslash लगा दीजे double code और backslash लगाओगे आप यहां पर फिर double code में आप पूरी string लिखोगे last में भी आप यहां पर backslash और double code लगा दोगे और यहां से एक double code हम अटा देते हैं यह यह हो गया लेकिन होता क्या है कि जिसे मैंने क्या किया यहां पे backslash double code लगाया और पूरी string को मैंने यहां पर इस तरीके से लिखा और backless double code लगा है तो अभी देखते है console पे क्या आया है यहाँ पर कुछ error आ रहा है line number 21 में कुछ error दे रहा है system तो यहाँ पर आपने backless double code लगाया फिर आपको यहाँ पर backless double code लगाना था तो यह backless और यह double code यह है सही तरीका लेकिन हमने चुकि prettier डाल रखा है तो prettier जो extension है वो इसको auto format कर रहा है उस वज़े से यह जो है अगर मैं prettier को अगर मैं prettier को यहाँ पर देखे एक तरीका तो यह है इसको मैं as a comment यहाँ पर लिख देता हूँ क्योंकि prettier क्या करेगा auto format कर देगा तो जैसे मैंने यहाँ पर यह लिख दिया एक तरीका तो यह है जो कि c c plus plus का तरीका है यह वाला जो तरीका है वो अगर आप c और c p p में अगर आप double quote print करना चाहते हैं तो यह तरीका है इस तरीके से होता है और अगर आप python की बात करें तो python में इस तरीके से print करते हैं तो javascript के अंदर अगर आपको double quote print करने हैं तो इस तरीके से हम लोग javascript के अंदर double quote को print कर सकते हैं